Hello everyone, welcome to Simplicrack. SSC CGL 2024 prelims का एग्जाम अब स्टार्ट होने वाला है। आ, तो ये मेरी लास्ट वीडियो होगी आप सबके लिए प्रीलिम्स से पहले, और मुझे पता है कि आप सब लोग बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल फील कर रहे होगे अभी, ठीक है, बहुत ज़्यादा नर्वसनेस, एंग्जाइटी हो रही होगी। तो इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे कि कैसे आप एग्जामिनेशन हॉल में स्ट्रेस को अवॉइड कर सकते हो। और इस चीज़ के लिए मैं आपको तीन चीज़ें बताऊंगा, ठीक है। आपका काम यह है कि ये जो तीन चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा उसको समझना और समझ के कमेंट्स में लिखना कि आप कैसे इस चीज़ को एग्जाम में इंप्लीमेंट करोगे, ठीक है। अब एग्जाम हॉल में स्ट्रेस को कम करने के लिए सबसे पहली चीज़ है कि एग्जाम में जाने से पहले आप अपने जो उम्मीदों का बोझ है, ठीक है, ये जो वेट ऑफ एक्सपेक्टेशन है, इसको आप एग्जाम हॉल के बाहर रख के जाओ। अब ये वेट ऑफ एक्सपेक्टेशन आपका दो चीज़ों से हो सकता है। एक हो सकता है कि आपका पर्सनल एक्सपेक्टेशन हो कि यार इसके बाद तो मेरा क्या ही होगा, ये एग्जाम नहीं निकलेगा तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा लाइफ में, तो एक ये उम्मीदों का बोझ आप पे हो सकता है पर्सनल, ठीक है। और दूसरा जो एक्सपेक्टेशन आपसे हो सकता है वो होता है एकेडमिक, ठीक है, कि आप जो mocks लगा के आए हो, तो मान लो किसी का ज्योमेट्री बहुत स्ट्रांग है और उसी ज्योमेट्री के सवाल में वो फंस गया, उसमें अपना ईगो ले आया, तो ये जो दोनों चीज़ें हैं, ये जो पर्सनल आपके ऊपर उम्मीदों का बोझ है और ये जो एकेडमिक उम्मीदों का बोझ है, तो ये दोनों जो पैरामीटर्स हैं, अगर आप एग्जाम के दौरान इन दोनों पैरामीटर्स को अपने ऊपर हावी होने देते हो तो ये परफेक्ट रेसिपी ऑफ डिजास्टर है। आपका स्कोर जो आप 150, 160, 140 ये स्कोर कर सकते थे, आपका स्कोर ड्रॉप होके आ जाएगा 120 पे, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि एग्जाम में जाने से पहले आप किसी भी तरह की एक्सपेक्टेशन मत रखना, आप बिल्कुल बिंदास होके एग्जाम देने जाओ और ये ईगो भी साथ में लेके मत जाओ कि एक क्वेश्चन में अगर अटक गए तो उसी में टाइम देके आपने पाँच मिनट गंवा दिए और ये पाँच मिनट की वजह से आपके दस नंबर कम हो गए, ठीक है। और पर्सनल एक्सपेक्टेशन की बात करें तो भाई आपकी लाइफ में सिचुएशन अभी जो भी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता एग्जाम को, तो आप इस चीज़ को एग्जाम हॉल के बाहर छोड़ के जाना और जाके एक कूल माइंड के साथ आपको एग्जाम अटेम्प्ट करना है। अब सेकंड पॉइंट की बात करते हैं। सेकंड पॉइंट है फेट। तो देखो एग्जाम में अब एक से दो दिन का टाइम बच गया है, आप लोगों ने जितनी पढ़ाई करनी थी वो आप कर चुके हो। अभी लास्ट के मोमेंट्स में आप कुछ भी ऐसा नहीं पढ़ सकते, कोई शॉर्ट नोट्स नहीं पढ़ सकते, कोई भी नई चीज़, नई टेक्निक आप नहीं पढ़ सकते जिससे आपका स्कोर इंप्रूव हो जाए, ठीक है। तो अब आपने जो कुछ भी करना था वो आप कर चुके हो, तो फिर स्ट्रेस किस बात का। आप एग्जाम देने जाओ, आप इस माइंडसेट के साथ जाओ कि जो होगा देखा जाएगा, आपको टेंशन किसी भी बात की नहीं लेनी, स्ट्रेस किसी भी बात का नहीं लेना है, ठीक है। क्योंकि आपने जो पढ़ना था पढ़ चुके हो, जो होना था हो चुका है, अभी कुछ बचा नहीं है कि उसके लिए आप एंग्शियस होके अपना स्कोर बढ़ा लोगे। तो एग्जाम में जाओ, स्ट्रेस फ्री जाओगे तो हो सकता है आप प्रीलिम्स बहुत अच्छे मार्क्स से क्वालिफाई करके आओ, ठीक है। थर्ड पॉइंट की बात करते हैं, वो है ब्रीदिंग। आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी होगा, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ, ब्रीदिंग से आप स्ट्रेस लेवल को कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है।
वो कैसे? तो देखो, जब आप काम स्टेट में होते हो ना तो आपकी ब्रीदिंग होती है बहुत स्लो, ठीक है, नॉर्मल पेस पे ब्रीदिंग होती है। लेकिन जब आप स्ट्रेस्ड होते हो तो आपकी ब्रीदिंग हो जाती है फास्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आप रिवर्स भी अप्लाई कर सकते हो। तो आप अपनी जब जब आप देखना, जब आप स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में हो या एग्जाम से पहले, तो आप बहुत स्ट्रेस रहते हो, तो आपकी ब्रीदिंग बहुत फास्ट होगी। तो उस समय आप अपनी ब्रीदिंग को स्लो करने की कोशिश करना। तो ऐसे जो स्लो ब्रीदिंग होती है उससे ऑटोमेटिकली आपका माइंड काम हो जाएगा, ठीक है। और एग्जाम शुरू होने से पाँच दस मिनट पहले आपको ये चीज़ करनी है, ठीक है। तो इस चीज़ का प्रैक्टिस आप करके जाना। इसके अलावा जो कॉमन चीज़ें होती हैं जिससे आप एग्जामिनेशन सेंटर पे अपना स्ट्रेस कंट्रोल कर सकते हो, जैसे कि भाई टाइम पे पहुंच जाना, ठीक है, बात बात कम करना, पानी वानी कम पीना, ये सब चीज़ें आई होप कि आपके अंदर इतना आईक्यू तो होगा कि अगर आप सीरियसली तैयारी किए हो तो ये सारी चीज़ें आप अंडर कंट्रोल रख के जाओ, ठीक है। तो ऑल द वेरी बेस्ट। और ये जो बातें मैंने आपसे इस वीडियो में बताई उसको मैं, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको क्या समझ में आया और आप कैसे इंप्लीमेंट करोगे। Thank you and all the very best for your examination.